हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है एक और नए वीडियो में। आज हम किसी देश के जॉब के बारे में बात नहीं करेंगे दोस्तों, ना ही सैलरी के बारे में बात करेंगे। आज हम बात करने वाले हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके लिए। अगर आप एक जॉब सीकर हैं, अगर आप जॉब्स के लिए बहुत ज़्यादा प्रयास कर रहे हैं, नौकरी के तलाश में हैं, बहुत सारे इंटरव्यूज देते हैं लेकिन सक्सेस नहीं मिलता है, आप interview में रिजेक्ट करार दिया जाते हैं, रिजेक्ट कर दिया जाता है, आपको समझ में नहीं आता कि कारण क्या था। लेकिन आज मैं आपको कुछ कारण बताऊंगा जिससे आपको ये पता चलेगा कि जब भी आपको इंटरव्यूज के लिए जाते हैं तो आपको कौन-कौन सी चीज़ें ध्यान रखना है और फिर आपका सिलेक्शन होना 99% पक्का होने वाला है। तो सबसे पहले बात करते हैं कि जब आप कोई interview में जाते हैं दोस्तों, एज ए fresher या कुछ experience, मैं आज जो टॉपिक लेके आया हूं ये एज ए fresher या फिर कहें एक दो साल या पाँच साल का जिसका experience है उनके लिए है। जिनका ज़्यादा experience है उनके लिए मैं दूसरा वीडियो लेकर आऊँगा। ये जो वीडियो है ये उनके लिए है सिर्फ जिसका experience एक साल से पाँच साल के बीच है। सबसे पहले ध्यान देना है आपको आपका ड्रेसिंग सेंस पर। जब भी आपको interview देने जाते हैं, जाने से पहले आपको तैयारी कर लेना है कि आप कौन सा पोजीशन में interview देने जा रहे हैं या कौन सा पोजीशंस का आपने अप्लाई किया है। और पोजीशन के हिसाब से दोस्तों आपका जो अटायर है, जो कपड़ा है वो होना चाहिए। चाहे आप सिर्फ प्लेन शर्ट, पैंट, एक शू, एक टाई पहन लें तो चलेगा, या फिर जब आप ऑनलाइन interview देते हैं तो आपका यहाँ तक दिखता है, आपका पूरा बॉडी दिखता नहीं है, ठीक है। तो ऑनलाइन interview में क्या करें भाई, टाई कोट, आपका हेयर स्टाइल एकदम बढ़िया होना चाहिए, फेस मतलब शेप्ड होना चाहिए, वेल शेप्ड होना चाहिए, ठीक है, बहुत ज़्यादा बियर्ड वगैरह नहीं होना चाहिए, समझ गए आप। लोग क्या करते हैं जब interview देने जाते हैं, ना तो बियर्ड देखते हैं ना कपड़ा देखते हैं, बस जाके बैठ गए interview में वीडियो कॉल में। फिर क्या होता है, रिजेक्ट हो जाता है। सबसे पहले आपका अपीयरेंस देखते हैं दोस्त, सबसे पहले आप कैसे दिख रहे हैं, क्योंकि आप वो कंपनी को, जिस कंपनी में जाने वाले हैं, उसको रिप्रेजेंट करने वाले हैं। तो आपका सबसे पहले अटायर बहुत सुंदर होना चाहिए, आपका फेस, ठीक है, आपका हेयर स्टाइल बहुत सुंदर होना चाहिए, तभी जाके आपका फर्स्ट सिलेक्शन करते हैं। जैसे ही आप इंटरव्यूज के लिए बैठते हैं, सबसे पहला क्वेश्चन आता है टेल मी अबाउट योरसेल्फ। तो आपको अपने बारे में अच्छी तरह से पता कर लेना है। मैं देखा हूं बहुत लोग अपने बारे में बोल नहीं पाते हैं। इंटरव्यूज के लिए लाखों सैलरी चाहिए, ये तो हमको बोलते हैं कि मुझे एक लाख, मुझे दो लाख, मुझे पाँच लाख सैलरी चाहिए, लेकिन जब समय आता है interview में बैठने का, जब उनको पूछा जाता है tell me about yourself, तो अपने बारे में बताने में हिचकिचाते हैं, बोल नहीं पाते हैं। तो क्या करना है, अपने आप से डेली अभ्यास करना है, ठीक है, डेली प्रैक्टिस करना है, मिरर के सामने बैठ जाना है और डेली अभ्यास करना, अपने बारे में सीखना है कि आपका नाम क्या है, अपने परिवार में कितना लोग हैं, मम्मी पापा क्या करते हैं, ज़्यादा लंबा नहीं बताना है, ठीक है। फिर आपका एजुकेशन, फिर आपका experience और आपका फ्यूचर प्लान क्या है, ठीक। ये सारी चीज़ें जब आपको अपने बारे में पूछा जाता है तो बताना है। दूसरा क्वेश्चन पूछा जाता है कि आपको ये जो पोजीशन है, इस पोजीशन के बारे में कहां से पता चला, where did you hear about this position.
ठीक है, तो आपको बताना है कि आप न्यूज़पेपर से देखें या किसी कंसल्टेंट के थ्रू देखें या किसी फ्रेंड्स के माध्यम से आप आए हैं या कोई रेफरेंस से आए हैं, जो भी है, जो एडवर्टाइजमेंट जहां से आप देखा है आपको बता देना है कि आपको कहां से ये वैकेंसीज मिला है। ठीक, तीसरा क्वेश्चन पूछा जाता है, do you think you are qualified for this position? क्या आप सोचते हैं कि जो पोजीशन के लिए आपने अप्लाई किया है उसके लिए आप एलिजिबल हैं? तो आपको बोलना है यस, क्योंकि मेरे पास रिलेटेड experience है, रिलेटेड एजुकेशन है और यही वजह है कि मैंने इस जॉब के लिए अप्लाई किया है। जो चौथा क्वेश्चन पूछा जाएगा, what do you know about our company, हमारे कंपनी के बारे में आप क्या जानते हैं? तो बता दूं मैं, इंटरव्यूज के बारे में सोचने से पहले, interview में जाने से पहले जिस कंपनी का वैकेंसीज के लिए आपने अप्लाई किया है उस कंपनी के बारे में आपको भली भांति पता होना चाहिए। प्रॉपरली स्टडी कर लीजिए, जिस कंपनी में आप जा रहे हैं उस कंपनी का सीईओ कौन है, वो कंपनी कितना साल से एग्जिस्टिंग है, कितना लोग काम करते हैं, उस कंपनी का टर्नओवर कितना है, वहाँ के लोग कैसे हैं, प्रमोशंस कैसे होता है, इस बारे में थोड़ा बहुत आपको आइडिया होना चाहिए ताकि आप ब्रीफ में कंपनी के बारे में बता सकें, ताकि इंटरव्यूअर का लगे कि ये बंदा जो है मेरे कंपनी के बारे में अच्छी तरह से पड़ताल कर चुका है और अगर ये आके काम करेगा तो बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं होने वाली है। ठीक है, और उनको खुशी भी होगा आपका थॉट प्रोसेस को देख करके। तो क्या करना है, जब भी कोई कंपनी में जाते हैं दोस्तों इंटरव्यूज के लिए, उससे पहले उस कंपनी के बारे में भले भांति पढ़ लें और फिर interview देने जाएं। पांचवा क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि आप जो प्रीवियस कंपनी में काम करते थे वो कंपनी कैसा था और आपका वहां पर जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटीज क्या-क्या था। तो आंसर में आपको चीज़ ध्यान रखना है, आपको एक्सप्लेन करना है आपका जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटी के बारे में। कभी भी पास्ट कंपनी के बारे में कोई बुराई नहीं करना है, हर चीज़ को अच्छा ही प्रेजेंट करना है, चाहे आपका बॉस हो, चाहे कंपनी हो, चाहे सैलरी हो, चाहे स्टाफ हो, चाहे कलीग हो, हर एक के बारे में आपको पॉजिटिव रिप्लाई करना है दोस्तों, नेगेटिव नहीं बोलना है। लेकिन कुछ लोग क्या करते हैं, ऐसे ही बोल देते हैं कि मेरा बॉस अच्छा नहीं था इसलिए मैं नौकरी छोड़ दिया, वो कंपनी अच्छा नहीं था इसलिए नौकरी छोड़ दिया, वो कंपनी अच्छा से सैलरी पे नहीं करता था इसलिए कंपनी, अ, कंपनी छोड़ दिया या नौकरी छोड़ दिया। तो ऐसे किसी कंपनी के बारे में जहां पर आपने ऑलरेडी काम किया है नेगेटिविटी कुछ भी नहीं बोलना है। लेकिन ज़्यादातर इंडियंस का हैबिट है नेगेटिव ज़्यादा बात करते हैं, ठीक। लेकिन आपको क्या करना है, ज़्यादा नेगेटिव कुछ भी नेगेटिव नहीं बोलना है, पॉजिटिव ही पॉजिटिव बोलना है दोस्तों। आखिरी सवाल आपसे पूछा जा सकता है, what is your salary expectation, आपको कितना सैलरी लेना है या चाहिए। तो आपको क्या बोलना है, अगर आप, मैं पहले ही बता दिया था, अगर आप fresher हैं या पाँच साल के बीच के experience है और आपका पोजीशन अभी तक मैनेजर तक नहीं गया है, चाहे आप एफ एन बी अटेंडेंट हो, चाहे हाउसकीपिंग अटेंडेंट हो, चाहे फ्रंट ऑफिस अटेंडेंट हो, चाहे आप कोई भी पोजीशन में हैं, जब तक आप मैनेजर नहीं पहुंचे हैं, सुपरवाइजर लेवल तक ही पहुंचे हैं, तो सैलरी के बारे में ज़्यादा डिस्कशन नहीं करना है दोस्तों, क्योंकि इंटरव्यूज़ में बैठने से पहले आपको बता दिया जाता है कि ये पोजीशन है, ये सैलरी है, इतना घंटा ड्यूटी करना है, ये जॉब रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आपको रहना है या करना है।
आप सब कुछ पढ़ने के बाद ही आप interview अटेंड किए हैं तो आपको दोबारा सैलरी के बारे में डिस्कस नहीं करना है। अगर आपने दोबारा सैलरी के बारे में डिस्कस किया तो वो सोचेंगे आप ग्रीडी हैं, आप लालची हैं, और हो सकता है अगर आप रेस्टोरेंट्स में काम कर रहे हैं तो आप पैसा भी चोरी कर सकते हैं। जो गेस्ट आते हैं, चाहे वो टिप्स हो, चाहे वो सर्विस चार्ज, सर्विस चार्ज तो नहीं कर सकते, टिप्स हो गया, बिलिंग में बहुत लोग हेराफेरी करते हैं, तो वो सोच उनके भी आता है। वो ये सोचेंगे कि भाई ये बंदा को लेने से हमारा नुकसान है, फिर आपका सिलेक्शन कतई नहीं होगा। चाहे आप फ्रंट ऑफिस में जाएँ, चाहे हाउस कीपिंग में जाएँ, चाहे आप एफ एन बी सर्विस में जाएँ, तीनों चीज़ों में ध्यान रखना है आपको, सैलरी के बारे में डिस्कस ज़्यादा नहीं करना है। लेकिन अगर आप किचन में जा रहे हैं तो किचन में बोलूँगा, जब तक आप डीसीडीपी लेवल पे नहीं गए हैं तब तक सैलरी का नेगोशिएशन बिल्कुल नहीं करना चाहिए। सबसे पहले आपको experience लेना है, तजुर्बा लेना है, जॉब लेना है, उसके बाद जैसे आप डीसीडीपी लेवल पे या असिस्टेंट मैनेजर के लेवल पे पहुंचते हैं, फिर आप सैलरी का नेगोशिएशन कर सकते हैं और करना चाहिए। और यही वजह है दोस्तों, बहुत लोगों का रिजेक्शन हो जाता है ड्यूरिंग interview इटसेल्फ। लोगों को समझ में नहीं आता, लोग बोलते हैं कि मैं तो अच्छा interview दिया, मैंने सब कुछ अच्छा बताया है, interview क्रैक होना चाहिए, लेकिन ना जाने क्यों कंपनी ने मुझे रिजेक्ट कर दिया। रिजेक्ट होता है मेनली पैसा को लेकर के। सैलरी मैं पहले बताया, सैलरी पहले से बता देते हैं कि भाई आपको इतना सैलरी मिलने वाला है, ठीक। अगर आपने उसके बावजूद अगर ज़्यादा सैलरी का लालच किया, ग्रीडीपना दिखाया, तो भैया वो आपको रिजेक्ट कर देते हैं और वो बंदा को लेते हैं जो सिर्फ और सिर्फ करियर के बारे में बात करे, कंपनी के बारे में बात करे, ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट के बारे में बात करे, उन बंदों को पहले लेते हैं। क्योंकि शुरुआती दौर पे अगर आप ट्रेनिंग पे ध्यान देंगे, कंपनी का ग्रोथ पे ध्यान देंगे, खुद का करियर के बारे में ध्यान देंगे, ठीक है, तो आप डेफिनेटली ग्रो करेंगे। और जैसे जैसे आप ग्रो करेंगे ऑटोमेटिकली आपका सैलरी बढ़ता है दोस्तों। ये चीज़ को आपको ध्यान रखना है। तो क्या करना है, अब की बार अगर आप interview देने जाते हैं तो सबसे पहले अपने ड्रेस सेंस पे ध्यान देना है। दूसरा, सैलरी के बारे में ध्यान से बात करना है दोस्तों, डिप्लोमेटिक बात करना है दोस्तों। अगर आपने ऐसे नहीं किया तो आपका रिजेक्शन होना 99% तय है। और अगर आपने सैलरी के बारे में ज़्यादा मुंह नहीं खोला या डिप्लोमेटिक आंसर दिया तो आपका सिलेक्शन 99% होना तय है। आशा करता हूँ आज के वीडियो के माध्यम से बहुत कुछ समझ में आ गया होगा। अगर आप जॉब सीकर हैं, आप भी इंटरव्यूज दे रहे हैं लेकिन सिलेक्शन नहीं हो रहा है, तो कहीं ना कहीं आज का ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा मददगार होने वाला है। अगर आपको हमारा आज के वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें। साथ ही अपने दोस्तों को भी शेयर करें ताकि उनको ही पता चले कि जब भी वो interview देने जाएंगे तो उनको क्या करना चाहिए। Thank you so much for watching. मिलते हैं इसी तरह का एक और नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप रखें अपना ख्याल और मुझे दें इजाज़त। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।